नमस्कार, स्वागत है आपका आपके मेरे चैनल Hp Amit Education में। आज हम PGT Paper-1 के लिए टेंथ mock test लगाएंगे। जिन्होंने प्रीवियस mock test नहीं देखे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से वो देख सकते हैं। इस वीडियो में 50 क्वेश्चन रहेंगे। फास्ट तरीके से हमने ये क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। फर्स्ट सेक्शन जनरल अवेयरनेस का है, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, चकुआ चावल को निम्नलिखित में से किस राज्य से भौगोलिक संकेत दिए गए था? चकुआ चा-, Chakua rice was given GI tag from which of the following state? Assam, Tripura, Kerala या फिर कर्नाटका। जीआई टैग से संबंधित कुछ बेसिक क्वेश्चन और भी बनते हैं, जैसे Himachal Pradesh में लगभग 10 वस्तुओं को जीआई टैग दिए गया है। जीआई टैग भारतीय पार्लियामेंट में 99 में एक्ट आया था और ये इम्प्लीमेंट 2003 में हुआ था। 10 साल के लिए किसी वस्तु को जीआई टैग दिया जाता है, उसके बाद वो रिन्यू होता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, असम। हम मोस्टली जो 2023 में इंपॉर्टेंट जीआई टैग मिले हैं उनको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। साथ ही साथ 2023 लास्ट में जो भी इम्पोर्टेंट, अ, यहाँ पर करंट अफेयर रहा है वो हमने इन क्वेश्चंस में इंक्लूड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry was celebrated September as a Rashtriya Poshan Maah? कौन सा मंत्रालय सितंबर को राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मना रहा था? तो किस मंत्रालय के थ्रू जो है ये मनाया गया है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। जो, जो कुपोषण और पोषण से संबंधित जो भी प्रोग्राम होते हैं वो ministry of women and child development के, अ, रहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option A, ministry of women and child development. आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर जो है वो यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं और लास्ट में काउंट कर सकते हैं कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन राइट होते हैं। Next question, Indian army participated in military exercise Bright Star 23, which country was it being conducted in? भारतीय सेना सैन्य अभ्यास ब्राइट स्टार 23 में भाग लेती है, ये किस देश में आयोजित किया गया था? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, इजिप्ट ने जो इसे आयोजित किया था। Next question, which country was host forty third Asian summit? तैंतालीसवें Asian शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने करी थी? सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया या फिर वियतनाम। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option B, Indonesia. Next question, F W S A I जिसे बोलते हैं food safety standard authority of India was introduced a special category in, in the online food safety compliance system portal to promote which of the following in the food business sector? आजकल आप देख रहे हैं कि ऑनलाइन फूड सर्विस काफ़ी बढ़ गई है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। फूड सेफ्टी से संबंधित ये एक्ट 2006 में आया था, जो कि इम्प्लीमेंट 2008 में हुआ था। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहते हैं।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option A general equality. Next question, India first solar roof cycling track has been inaugurated in which of the following cities? Chennai, Pune, Mumbai, Hyderabad. Solar roof cycling track पहला कहाँ पे यहाँ पर बना है जिसका उद्घाटन हुआ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option D Hyderabad. Next question, which of the following companies has launched its first ever floating store on Dal Lake in Srinagar under its program I have space? निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपने कार्यक्रम I have space के तहत श्रीनगर में डल झील पर अपना पहला फ्लोटिंग स्टोर लॉन्च किया? मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन इंडिया या फिर मंत्रा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option C Amazon India. Next question है, who amongst the following was confirmed with Lokmanya Tilak national award? किसे ये अवार्ड दिया गया है? अमित शाह, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ये राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 2023 फिडे वर्ल्ड रैपिड शतरंज चैंपियनशिप जीती थी जो उज्बेकिस्तान में आयोजित की गई थी? ये भी महत्वपूर्ण इवेंट रहा है 2023 में, क्योंकि फाइनल हिमाचल भारत के साथ ही यहाँ पर हुआ था। किसके साथ हुआ था अगर आपको पता है तो वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। जिन्होंने ये चैंपियनशिप जीती थी उनका नाम था माग्नस कार्लसन। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस जियो ने भारत जीपीटी नामक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस परियोजना के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस संस्थान के साथ साझेदारी की घोषणा की है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे हम शॉर्ट में एआई बोलते हैं, आजकल इसका प्रचलन काफ़ी तेज़ हो गया है और यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस हो सकते हैं। रिलायंस जियो ने जिनके साथ पार्टनरशिप करी है वो option D Indian Institute of Technology Bombay. Next question, which of the following countries was officially assumed the chairmanship of BRICS on Jan first two thousand twenty four? Russia, China, India, South Africa. निम्नलिखित में से किस देश ने 1 जनवरी 2024 को आधिकारिक तौर पर ब्रिक्स की अध्यक्षता ग्रहण की थी? इसमें पांच बड़े देश आते हैं जिनके नाम के ऊपर ये जब वो संस्था बनी है।
इसकी अध्यक्षता किनके द्वारा ग्रहण करी गई है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए रशिया। ब्रिक्स में पांच कंट्रीज हैं, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और जो लास्ट में जुड़ा वो साउथ अफ्रीका। इसकी स्थापना 2006 में हुई थी। जो लास्ट सदस्य देश जुड़ा है साउथ अफ्रीका, वो 2010 में जुड़ा है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहते हैं। इस क्वेश्चन का right answer option A. Next question है, which of the following countries had banned ChatGPT? Chat GPT से आप फास्ट तरीके से रिप्लाई कर सकते हैं और ये भी एडवांस टेक्नोलॉजी है, जैसे चैट जीपीटी एआई का प्रचलन आजकल बढ़ रहा है। तो किन्होंने यहाँ पर प्रतिबंध लगाया है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, इटली या फिर ऑस्ट्रेलिया। ये क्वेश्चन हम पहले भी पूछ चुक-, पूछ चुके हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी इटली। इटली के द्वारा जो है यहाँ पर प्रतिबंध लगाया है। Next question, COP India exercise 2023 was conducted between India and which of the following countries at Kalaikunda airbase in West Bengal? Australia, United Kingdom, America या फिर इजराइल। किसके साथ ये अभ्यास हुआ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी अमेरिका। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। paper1 बीएड पोर्शन की हमारी क्लासेस भी चलती हैं, उनके नोट्स भी अवेलेबल हैं। अगर आप बाई, बाई करना चाहें तो जो नंबर आपको नीचे दिए गए आप उसके थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gond painting of which state got geographical indication? किसे जीआई टैग मिला है? गोंड पेंटिंग किसकी है? उड़ीसा की, झारखंड की, छत्तीसगढ़ की या फिर मध्य प्रदेश की? गोंड प्रजाति भी भारत में बड़ी प्रजाति है और ये जो गोंड पेंटिंग है किसकी है, किस जिले की है? उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी मध्य प्रदेश की जो गोंड पेंटिंग है उसको जीआई टैग यहाँ पर मिला है, ऑप्शन डी।
इंग्लिश सेक्शन से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blank with suitable determiner. She went to market to buy blank things, many, little, enough and none of the above. तो इसमें आपका क्या फिल होगा, कौन सा डिटर्मिनर फिल होगा? इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर है आपका option A, she went to market to buy many things. Next question है, डायरेक्शन है choose the correct noun form of the given word. Move का जो है वो आपने करेक्ट नाउन फॉर्म यहाँ पर बताना है। तो moved, moving, movement and none of the above. तो इस क्वेश्चन का क्या आएगा राइट आंसर? ऑप्शन सी आपका मूवमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the option that picks out all the nouns in the sentence. Bravery and cowardice are con-, uh, controversial concepts. तो इसमें जो है वो आपके देखिए ऑप्शन है controversial concepts, bravery and cowardice, bravery and concepts and option D है ब्रेवरी, कवर्डिस एंड कॉन्सेप्ट्स। तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका क्या आएगा राइट आंसर यहाँ पर option D, bravery, cowardice and concepts. Next question है, डायरेक्शन है choose the plural form of the given word. Commander in chief, commander in chief का प्लूरल फॉर्म क्या आएगा? ऑप्शन आपके विजिबल होंगे आपको स्क्रीन पे, लगाइए अपने आंसर, करिए खुद को एनालाइज कितना भी तक आपको आता है, क्योंकि पीजीटी में आपके जो है ये मॉक टेस्ट की सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस हमारी वीडियोस नहीं देखे मॉक टेस्ट तो आप हमारी प्लेलिस्ट में ये सारे टेस्ट लगा सकते हैं। और ये सारा जो लैंग्वेज का जो आपका है ये टॉपिक्स डिटेल में हमारी लाइव क्लासेस में भी पढ़ाए जाते हैं। तो कमांडर इन चीफ का जो है आपका प्लूरल फॉर्म होगी commanders in chief, option A. Next question है fill in the blank with suitable article. I saw blank old man yesterday. Old के अकॉर्डिंग आपने यहाँ पर लगाना है the, an, a and no article. तो क्या आएगा देखिए, I saw blank old, old के साथ हम क्या यूज करेंगे तो एन का यूज करेंगे, ठीक है, ए ई आई ओ यू, ठीक है, वॉवल साउंड है, इनके साथ हम किसका यूज करेंगे हैं, एन का करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका our task had been completed before sunset, change into active voice. तो देखिए आपके ये four option A B C D visible हैं आपको स्क्रीन पे। अब इनके बेस पे आप यहाँ पर अपना आंसर लगा सकते हैं, खुद को एनालाइज कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर इसका जो है अगर आपने आंसर सोचा ऑप्शन डी बिल्कुल जी सही है, आप डी ही आएगा। We had completed our task before sunset. क्या है आपका सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट आपका हैड बी थ्री एंड आपका अर्जेंट आता है, तो सिमिलरली वही है, ठीक है। तो given sentence is in passive voice and it is in past perfect tense, so it, it convert into active voice. We just remove been from the given sentence and object R will be changed into subject B. ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है Select the option that can be used as a one word substitute for the given groups of words. A man with narrow and prejudiced religious views. इसका मीनिंग होता है कठोर, ठीक है, हठ धर्मी जो होता है, कट्टर कट्टर पक्षपाती। अब ऑप्शन है आपके यहाँ पर, देखिए एक एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मीनिंग बताया जाता है हर एक मॉक टेस्ट में। तो यहाँ से भी आपका जो है ये चार क्वेश्चन वो भी आपके साथ ही साथ जो बनते हैं वो भी आप यहाँ पर अपने कवर करते हैं, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहते हैं आपके ये सारे। तो फेनेटिक है, narrow minded, religious and none of the above. तो क्या आएगा, देखिए नैरो माइंडेड जो होता है उसको बोलते हैं संकीर्ण सोच वाला जो होता है, रिलीजियस यानी कि जो आपका धार्मिक, तो नन ऑफ the above है। एंड फेनेटिक, फेनेटिक का मीनिंग होता है आपका जो कट्टर होता है, तो यहाँ पर जो है वो ऑप्शन ए आपका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है synonym of perilous, convenient, dangerous, helpful and suitable. क्या आएगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है? तो देखिए आपका जो है सिनोनिम ऑफ पेरिलियस का जो है कन्वीनियंट पता होना चाहिए, पेरिलियस का मीनिंग पहले, तो इसका मीनिंग होता है आपका खतरनाक, तो कन्वीनियंट मीनिंग होता है आपका सुविधाजनक, डेंजरस यानी खतरनाक, हेल्पफुल मीन्स कि आपका सहायक, सूटेबल यानी कि उपयुक्त। तो अब आप आंसर लगा सकते हैं क्या आएगा, तो आपका जो है सिनोनिम रहेगा पेरिलियस का ऑप्शन बी डेंजरस, क्योंकि डेंजरस भी आपका खतरनाक। नेक्स्ट क्वेश्चन है select the most appropriate antonym of the given word. Hospitality, hospitality होती है आपका मेहनवा, मेहमानवाजी, कंप्लेंट शिकायत, कॉर्डियलिटी मीन्स आपका जो है आत्मीयता, कोल्डनेस यानी स्नेहहीनता, एंड रैथफुल यानी प्रकोप। तो इसका जो है वो आपका राइट आंसर है यहाँ पर option C coldness. Next question है, लास्ट क्वेश्चन है हमारा इंग्लिश सेक्शन से, fill in the blank with suitable preposition, my watch is blank the table. तो यहाँ पर आपने सेंटेंस में जो है वो सूटेबल प्रपोजिशन फिल करनी है। ऑप्शन है आपके in, on, at and for. कौन सी सूटेबल प्रपोजिशन आएगी? तो इस क्वेश्चन का right answer option B on, यानी कि आपका लिखा जाएगा my watch is on the table. तो ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज के इस मॉक टेस्ट के। I hope आपको हमारा आज का वीडियो जो है वो पसंद भी आया होगा और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहने वाला है। तो इसी तरह की और भी अभी हम जो है मॉक टेस्ट आपके लिए लेके आएंगे और आप अपना प्यार यहीं बनाए रहेगा और इस वीडियो को जो है वो अपने फ्रेंड्स के साथ जो ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आज के इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट मॉक टेस्ट के साथ। Thank you, have a good day. Hindi section से जो है आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, जब मैं घर गया तब तक पिताजी खाना खा चुके थे, रचना के आधार पर वाक्य भेद है, ये कौन सा है? ऑप्शन आपके हैं सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, उपवाक्य।
कौन सा ऑप्शन इसमें राइट है? इसका जो है ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, मिश्र वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवर्ग का उच्चारण स्थान है दंत, कंठ, ओष्ठ, तालु। तो जो हमारा पवर्ग होता है उसका जो उच्चारण स्थान है वो कौन सा होता है? उच्चारण स्थान से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बनते हैं। इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर ऑप्शन सी ओष्ठ, ठीक है, अपधमनिया नाम ओष्ठ होता है आपका जो है पवर्ग ओष्ठ उच्चारण स्थान आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? ऑप्शन है आपके इच्छुक, प्यास, पशु और संतोष। तो ये जो है वो इसका क्या आएगा राइट आंसर? ऑप्शन आपका है ए इच्छुक, इच्छा से इच्छुक बनता है आपका। इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि है? अनाधिकार, स्थान, अमरूद, अनुकूल। तो कौन से आपके शब्द में यहाँ पर वर्ण संबंधी अशुद्धि है? तो इसका जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यहाँ पर अनुकूल जो है वो आपका इस तरह से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खटमल शब्द है पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो खटमल शब्द जो है वो आपका क्या है? तो ये आपका पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? शारदा, खरोष्ठी, कुटिल, ब्राह्मी। तो कौन सी आपसे लिपि से हुआ है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन आपका डी ब्राह्मी। हमारी जो अधिकतर भाषाएं हैं, भारतीय भाषाएं, उनका विकास जो है वो हमारा ब्राह्मी लिपि से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका संधि से, दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम है? गुण संधि, दीर्घ संधि, व्यंजन संधि और आपका यण संधि। इस क्वेश्चन का क्या आएगा राइट आंसर? तो दयानंद में आपकी जो है वो आती है दीर्घ संधि, ठीक है, दया धन आनंद, ठीक है, आपका बनता है इसको मिलाकर इस तरह से आपका जो है ये संधि विच्छेद होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आ और धन आ, ये दोनों मिलकर जो है वो आपका दीर्घ स्वर आपका आ ही बनाएंगे, तो ये आएगी आपकी दीर्घ संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं। इस वाक्य में ये जो चारपाई शब्द है वो किस कारक में है? कर्ता कारक, कर्म, अधिकरण, संबंध। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपका कारक से है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हमारे हर एक सेक्शन में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर आपका है ऑप्शन सी अधिकरण, ठीक है। चार पाई पर भाई साहब बैठे हैं तो चार पाई शब्द किस कारक में है आपका? अधिकरण। अधिकरण में आपका क्या होता है? विभक्ति चिन्ह जो परसर्ग होता है आपका में और पर, तो चार पाई पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूषण का विलोम शब्द है विष्णु, दूषण, भूषक, भूषा। क्या आएगा राइट आंसर? तो आपका इसका है भूषण का विलोम शब्द होता है दूषण। आपका हिंदी सेक्शन से लास्ट क्वेश्चन है, निश्चित समय के भीतर पत्र का उत्तर प्राप्त ना होने की दशा में अनुबोधक के रूप में भेजे जाने वाला पत्र क्या होता है? प्रतिवेदन, ज्ञापन, परिपत्र, अनुस्मारक। क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी, अनुस्मारक। ये थे हमारे हिंदी सेक्शन से most important questions।
Next question HPG से संबंधित है। Himachal Pradesh बाल अधिकार संरक्षण आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? चाइल्ड राइट्स से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं पूजा शर्मा, राजेंद्र कुमार, श्याम डोगरा या फिर राहुल उपाध्याय। Himachal Pradesh में जो प्रथम अध्यक्ष रहे हैं Himachal Pradesh commission for protection of child rights, वो ऑप्शन सी श्याम डोगरा। 2005 में ये एक्ट आया था और 2006 में ये इम्प्लीमेंट हुआ था। तो इस क्वेश्चन का right answer option C. Next question है, Himachal Pradesh में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के अंतर्गत लड़कियों को विवाह के लिए कितनी राशि दी जाती है? पचास हज़ार, इक्यावन हज़ार, एक लाख या फिर चालीस हज़ार। टाइम टाइम पे ये राशि इंक्रीज होती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, इक्यावन हज़ार जो है वो लड़कियों को जो इसमें पात्र होती हैं उनको दिए जाते हैं, option B. Next question, Chamba के राजा श्याम सिंह का शिक्षक किसे नियुक्त किया गया था? उनके टाइम पीरियड में काफ़ी फॉरेनर आए थे। ऑप्शन आपको दिए गए हैं John Harry, R T Varney, captain C H T Marshall या फिर सर हेनरी डेविस। राजा श्याम सिंह के जो शिक्षक नियुक्त किए गए थे वो 1878 में जॉन हैरी नियुक्त किए गए थे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1876 में चंबा में भू सुधार किन के द्वारा किए गए थे? जॉन हैरी के द्वारा, कर्नल रीड के द्वारा, मियाँ भूरी सिंह के द्वारा या फिर लॉर्ड कर्जन के द्वारा। लॉर्ड कर्जन तो आगे चलकर आए हैं लगभग 19 ईस्वी के अराउंड में। जॉन हैरी लास्ट क्वेश्चन में आपको बताया कि उनके शिक्षक थे। कर्नल रीड उनके द्वारा जो ये सुधार किए गए हैं 1876 में वो लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट करके यहाँ पर उन्होंने जो प्रोग्राम करवाया था, भूमि बंदोबस्त किया था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय चंद बिलासपुर के राजा ने रंगमहल की नींव कब रखी थी?
जो लास्ट राजा रहे थे आनंद चंद, उससे पहले ये राजा रहे हैं। 1888 से 1928 तक इनका टाइम पीरियड रहा था और उन्होंने जो रंग महल की नींव रखी थी वो रखी थी 1900 में। महत्वपूर्ण राजा है, उन्होंने अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी जो बहादुरपुर धार है वहाँ पर भी शिफ्ट करी थी। तो इनसे बहुत से क्वेश्चन बनते हैं। इनको अंग्रेजों ने उपाधि भी दी थी। कौन सी उपाधि दी थी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बिलासपुर में पानी की काफ़ी प्रॉब्लम रहती थी, तो पानी की सप्लाई भी उनके द्वारा जो है वो करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयसिंह कन्हैया और राजा संसारचंद ने कांगड़ा किले पर कब कब्जा किया था? ऑप्शन आपको दिए गए हैं 1775, 1783, 1787, 1794। जयसिंह कन्हैया एक जाट था जिनसे राजा संसारचंद ने हेल्प ली थी और जो अंतिम मुगल किले का किलेदार थे सैफ अली खान, उनकी मृत्यु के बाद 1783 में उन्होंने कांगड़ा किले पर कब्जा किया था। राजा संसारचंद को तो उन्होंने उस समय नहीं दिया था, आगे चलकर पाँच साल के बाद कुछ एरिया उन्होंने ले लिया, उसके बदले में उनको उन्होंने राजा संसारचंद को जो कांगड़ा किला दे दिया था वो दिया था 1787 में। बट इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी 1783। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दतारपुर राज्य के किस राजा ने राजा संसारचंद के विरुद्ध गोरखों की सहायता की थी? जब राजा संसारचंद ने बाकी रास्ते भी जीतना शुरू कर दी थी, जब उनको कांगड़ा का किला मिल गया था, जैसे लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस किया, उसके बाद बिलासपुर के राजा ने आसपास की रियासतों से मिलकर राजा संसारचंद को हराया, जिसमें गोरखों से भी मदद ली थी 1805-6 ईस्वी में। तो उसमें जो दतारपुर के राजा थे वो थे राजा गोविंद चंद। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पीति के किस राजा ने कुल्लू पर आक्रमण किया और उसे अपना करदाता बना लिया? समुद्र सेन, चैत सेन, राजेंद्र सेन या फिर हिम्मत सेन? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी राजेंद्र सेन द्वारा जो कुल्लू पर आक्रमण किया गया और वहाँ के राजा को अपना करदाता बनाया था, ऑप्शन सी। और समुद्र सेन स्पीति के पहले राजा थे, तो ये वो भी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों की मदद करने पर मंडी रियासत के किस राजा को अंग्रेजों ने 11 तोपों की सलामी दी थी? ऑप्शन आपको दिए गए हैं जोगिंदर सिंह, भिवानी सेन, विजय सेन, बलवीर सेन। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी विजय सेन। विजय सेन के टाइम पीरियड में काफ़ी घटनाएं मंडी रियासत में हुई हैं। इनका टाइम पीरियड 1851 से लेकर 1902 के बीच में था। जो विक्टोरिया ब्रिज ब्रिज मंडी में बना है 1878 में, वो भी इनके टाइम पीरियड में बना है। और दिल्ली दरबार में भी इन्होंने पार लिया था। लॉर्ड मेयो इनके टाइम पीरियड में आया था। तो और बहुत से काम इन्होंने किए हैं, जैसे मंडी कुल्लू सड़क मार्ग भी इनके द्वारा बनाया गया था।
चार्ल्स हैचिंगसन ने भी 1883 में मंडी की यात्रा इन्हीं के टाइम पीरियड में करी थी। तो विजय सेन महत्वपूर्ण रहते हैं मंडी रियासत से। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा बंगाल के किस राजा को मंडी के राजा सिद्ध सेन ने धोखे से मरवा दिया था? जो मंडी का दमदमा महल है वहाँ पर इनको धोखे से मरवा दिया था। बड़ा बंगाल ये भी कांगड़ा रियासत का ही पार्ट है। रघुनाथ पाल, पृथ्वीपाल, मनपाल, दीपाल कौन से राजा हैं? दो तीन राजा ही फेमस राजा रहे हैं बड़ा बंगाल के, जिसमें जो फेमस राजा हुए थे वो हुए थे पृथ्वीपाल, और उन्हीं को ही सिद्ध सेन ने धोखे से मरवा दिया था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वो जो बंगाल वाला एरिया उसको जीतना चाहते थे और उसी रीज़न से इनको उन्होंने यहाँ पर मरवा दिया था। I hope आपको ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप paper one plus B Ed portion में क्लासेस लगाना चाहते हैं या फिर नोट्स बाई करना चाहते हैं तो जो नंबर आपको दिया गया है आप उसके थ्रू हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको काफ़ी अच्छे नोट्स यहाँ पर प्रोवाइड हो जाएंगे। धन्यवाद।